आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, आज हमारा क्वेश्चन है, हमें दे रखा है कि d1 कॉमा d2 क्या है, लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर है, और हमारे पास दे रखा है d1 जो है वो बड़ा है d2 से, फ्रॉम द पॉइंट, कौन सा पॉइंट, टू कॉमा थ्री से, on the lines given by, ये लाइन की हमारे पास इक्वेशन दे रखी है। ठीक है, तो हमें d1 square minus d2 square plus one by seventy four plus one by thirteen की वैल्यू हमसे पूछी है कि हमें बताना है। ठीक है, तो ये हमारे पास लाइन है, ये हमारे पास पॉइंट है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो लाइन है हमारे, इसमें क्या है, एक्चुअली दो लाइन मिक्स्ड है। तो हम सबसे पहले उन दोनों लाइन को एक्सट्रैक्ट करते हैं, ऐसे निकालते हैं कि वो दोनों लाइन है कौन सी। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन। तो मैं एक बार लाइन की इक्वेशन लिख देता हूँ। लाइन हमारे पास दे रखी है क्या, फिफ्टीन एक्स स्क्वायर प्लस में thirty one x Y plus का चौदह y square equal to zero. इसमें दो लाइन है, हमें दो लाइन निकालनी है। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, फिफ्टीन एक्स स्क्वायर का ऐसे लिखता हूँ, थर्टी वन एक्स वाई को ना ब्रेक करके लिख लेते हैं हम, कैसे, टेन एक्स वाई प्लस का बचा क्या, ट्वेंटी वन एक्स वाई। मैंने क्या करा, थर्टी वन को ब्रेक कर दिया किसमें, टेन प्लस ट्वेंटी वन में, और ये फोर्टीन वाई स्क्वायर ऐसे रहने दिया। ठीक है, अब देखो इन दोनों को उठाते हैं पेयर बनाते हैं, इन दोनों को उठाते हैं एक पेयर बनाते हैं। ठीक है, इसमें से कॉमन क्या आ रहा है हमारे पास, फाइव और एक्स कॉमन आ रहा है। मैंने फाइव और एक्स कॉमन निकाल लिया, बचा क्या, थ्री एक्स प्लस में टू वाई यहाँ बच गया। अब देखो इस पेयर को उठाते हैं ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर वाले को, ट्वेंटी वन एक्स वाई और ये क्या है फोर्टीन वाई स्क्वायर। इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, सेवन कॉमन आ जाएगा और वाई कॉमन आ जाएगा। तो मैंने सेवन और वाई कॉमन निकाला, बचा क्या यहाँ पे थ्री ऑफ एक्स प्लस का टू ऑफ वाई। ठीक है, अब देखो इसमें three x plus two Y इधर भी है इधर भी है, कॉमन निकाल लो। तो हमारे पास एक्चुअली क्या आ गया, three x plus two Y into में five x plus seven y equals to zero. और हम देखें तो इसे मैं कह सकता हूँ हमारी फर्स्ट लाइन, लाइन वन, इसे मैं कह सकता हूँ लाइन टू। ठीक है, तो देखो मैं यहाँ पे लाइन वन लिख देता हूँ, हमने जो एक्सट्रैक्ट करी है इससे लाइन वन हमारे पास क्या आई, three x plus two y equals to zero. और लाइन टू हमारे पास क्या आ गई, लाइन टू हमारे पास आ गई five x plus seven y equals to zero. ठीक है, और हमारे पास पॉइंट दे रखा था, पॉइंट क्या था हमारा, पॉइंट था हमारा टू कॉमा थ्री। तो इस पॉइंट से इस लाइन का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है और इस पॉइंट से इस लाइन पे जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो हमारे पास क्या दे रखे हैं, d1 एंड d2। ठीक है, तो सबसे पहले हम निकालते हैं d1।
d_1 मतलब इस लाइन से इस पॉइंट का क्या डिस्टेंस है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले d_1 निकालने के लिए हम क्या करेंगे, लाइन की इक्वेशन को मैंने कॉपी कर लेता हूँ। ये हमारी है three x plus two Y. सबसे पहले देखो डिस्टेंस फॉर्मूला होता क्या है हमारा, अब कोई भी पॉइंट है डी तो उसकी हम लेंथ कैसे लिखेंगे, अगर मान लो ये उसकी लाइन थी A x plus B Y plus C और हमारे पास पॉइंट गिवन था हमारा X one comma Y one, और हमें निकालना क्या है, उसका डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो डिस्टेंस कैसे निकालेंगे हम, मॉडुलस ऑफ ये पॉइंट को इस लाइन में सेटिस्फाई करवा देंगे, मतलब पुट कर देंगे A x one plus B of Y one plus का सी, और डिवाइड कर देंगे इसके मैग्नीट्यूड से। मैग्नीट्यूड क्या है इसका, अंडर रूट में एक्स का coefficient A square plus Y coefficient B square. ये हमारा क्या है, distance of a point from a given line. तो देखो मान लो अगर हमने ये वाली लाइन उठाई five x plus seven Y और इस पॉइंट से डिस्टेंस निकालते हैं, तो d_1 क्या हो जाएगा, ये हमारी लाइन थी five x plus seven Y, इसमें क्या पुट करेंगे, टू कॉमा थ्री पुट कर देंगे, तो क्या हो जाएगा फाइव इंटू एक्स की जगह आ गया two plus seven into Y की जगह आ गया थ्री और सी तो जीरो ही है, डिवाइड बाय अंडर रूट में फाइव का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, ठीक है। तो जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा ये टेन प्लस ट्वेंटी वन कितना हो गया thirty one divide by root of twenty five plus forty nine कितना हो गया सेवेंटी फोर। ऐसे ही हम क्या करेंगे, d_2 निकालेंगे डिस्टेंस इस लाइन से इस पॉइंट का, तो ये क्या हो जाएगा थ्री इंटू एक्स की जगह two plus two into X Y की जगह थ्री, सी तो है ही नहीं, डिवाइड बाय इसका मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा थ्री स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर। तो इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा ट्वेल्व अपॉन में रूट थर्टीन, ठीक है। तो देखो हमारे पास d_1 d_2 आ गया। हमें हमसे पूछा क्या है उसने, हमसे पूछा है कि d_1 square minus d_2 square plus one by seventy four plus one by thirteen की वैल्यू बता दो हमें। तो देखो सिंपली मैं क्या करूँगा, d_1 d_2 आ गया हमारे पास, इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं कि इसमें हमें क्या निकालना है, basically d_1 square minus d_2 square plus one by seventy four minus का नहीं प्लस का वन बाई थर्टीन, इसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखो d_1 निकाल रखा है हमने, d_2 निकाल रखा है, इसमें बस पुट करना है। तो ये क्या हो गया, d_1 की जगह मैंने डाल दिया thirty one by root of seventy four, इसका क्या लेंगे हमें स्क्वायर माइनस का d_2, d_2 क्या है हमारा ट्वेल्व बाय रूट थर्टीन, इसका भी क्या लेना है स्क्वायर, ठीक है, प्लस का one by seventy four plus का वन बाय थर्टीन, ठीक है। तो देखो ये क्या होगा थर्टी वन का स्क्वायर बाय, अब देखो रूट सेवेंटी फोर था, स्क्वायर लेंगे तो रूट हट जाएगा, ठीक है।
तो मैं लिख देता हूँ थर्टी वन का स्क्वायर हमारे पास आ गया nine six one by root हट गया इसका तो सिर्फ सेवेंटी फोर माइनस का ट्वेल्व का स्क्वायर क्या हो गया one forty four divide by root thirteen का स्क्वायर लेंगे तो रूट हट जाएगा, बचेगा क्या सिर्फ थर्टीन प्लस में one by seventy four plus का एक बाय तेरह। ठीक है, अब इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं। देखो seventy four thirteen seventy four thirteen LCM ले लेते हैं इसका सबसे पहले। तो देखो पहले मैं क्या करता हूँ सेवेंटी फोर और थर्टीन वाली टर्म्स को एक साथ लिख देता हूँ। जैसे ये सेवेंटी फोर है, ये सेवेंटी फोर है, तो नाइन सिक्स वन प्लस का वन, ये कितना हो गया nine six two by seventy four. And देखो ये माइनस वन फोर्टी फोर है, इसमें प्लस वन कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा minus one four three by thirteen. ठीक है, अब इसका एलसीएम लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा नाइन सिक्स टू इंटू में thirteen minus one nine six two into में थर्टीन माइनस का वन फोर थ्री इंटू में seventy four by seventy four into thirteen. ठीक है, अब हम अगर नाइन सिक्स टू को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या मिलेगा वन टू फाइव ज़ीरो सिक्स में से माइनस क्या करना है वन फोर्टी थ्री इंटू में सेवेंटी फोर, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा वन ज़ीरो फाइव एट टू। अब इसको डिवाइड करना है किससे, सेवेंटी फोर इंटू थर्टीन से। तो सेवेंटी फोर को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा नाइन सिक्सटी टू। ठीक है, तो अब इसे माइनस करेंगे, यहाँ मैं लिख देता हूँ माइनस करके क्या आएगा, तो बेसिकली हमारे पास माइनस करके आ जाएगा ये वन नाइन टू फोर और डिनोमिनेटर में क्या है हमारा नाइन सिक्सटी टू। अब देखो ये है नाइन सिक्सटी टू, ये है one nine two four. Nine sixty two into two करेंगे तो हमें क्या मिलेगा वन नाइन टू फोर। तो ये कटेंगे कैसे, नाइन सिक्स टू वन ज़ा नाइन सिक्स टू टू ज़ा। तो बेसिकली हम जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ गया सिर्फ टू। तो जो हमसे ये पूछा था D one square minus D two square plus one by seventy four plus one by thirteen, ये हमारे पास लास्ट में क्या आ गया टू आ गया। ठीक है, तो यही था हमारा answer and thank you for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।